नमस्कार, स्वागत है आपका मिनाक्षी इस किचन में आज मैं शेयर कर रही हूँ मिल्क केक की रेसिपी जिसे हम बिलकुल इज़ तरीके से घर पर बना सकते हैं और खाने में ये बहुत टेस्टी बनता है इसको बनाने के लिए मैंने आपर ले लिया है 1.5 लेटर दूद मैंने आपर फुल करेम दूद यूज़ रही हूँ आप चाहे तो से टोन्ड या फिर गाय के दूद से भी बना सकते हैं मैं आपर कच्छा दूद यूज़ कर रही हूँ अगर आपको खोया हाड है तो उसे आप ग्रेट करके ही यूज करें अब दूद को मैंने गैस पर रख दिया है बोईल करने के लिए गैस को तेज आँच पर रखेंगे और दूद को हम बोईल कर लेंगे एक अबाला आने के बाद हम गैस को लो टू मेडियम हीट पर कर देंगे ताकि दूद हमारा बहे के भार ना आ जाए और इस तरही किस्टे से हम बीच पीच में चलाते रहेंगे ताकि दूद निजे से दूँगी खोया तो यह देखे कुछ दिर पकाने के बाद मैं इसमें खोया एड कर रही हूं खोया मेरा सॉफ्ट ही है तो यह इजीली मिक्स हो जाएगा दूद में डेट लीटर ही मैंने दूद लिया है और देट सो ग्राम ही लिया है मैंने खोया दोनों को अच्छे से अच्छे से मिक्स करना है इसे हमें दूद में तो यह देखे कोया दूद में अच्छे से मिक्स हो गया है अब खोय कलकदाना दिख रहा है पर खोया नहीं दिख रहा है यह देखे इस तरीके से हलकल का दाना दिख रहा है खोय का कुछ दिर पकाने के बाद अब मैंने यहाँ पर ले लिया है यह नीबू का सत मैंने यहाँ पर लिया है 1 एट्थ टीस्पून नीबू का सत यानि साइट्रिक एसिट यह देखे दिखने में यह सरीके से होता है करीबन दो पिंच है यह नीबू का सत दो पेंच से भी हलका सा कम ही लिया है मैंने आप इस दूद में डालूंगी ये साइ्टरिक ऐसिट तो सारा एकट्थे नहीं डालेंगे इसमें इसको हम चार बार करके इसमें आड़ कर देंगे तो फैले मैं थोड़ा सा ही इसमें डाल रही हूँ और इसको मैं mix कर लूगी सारह कटेस में आप डाल देंगे दूरद में फॉट भी सकता है तो दीरे-दीरे इसको आप add करते जाएं और दूरद मैं mix करते जाएं इसको इस तरीकै से चार पालब जाने में एक बार में डालती जाऊंगी और इसको मैं mix करती जाओंगी इसके जगह पर आप जाएंगे तो 7-8 बूंदे नीवो के रस की भी डाल सकते हैं इसमें नीवो के रस भी इस तरीके से आप बैचस में ही डाले mix करते जाएंगे इसको citric acid एड करने से इसमें हलका दाना बन जाएगा तो यह दिके सारा citric acid मैंने इसमें डाल दिया है और जो इस side मलाई आ रही है इसको स्क्रेप करके दूद में ही mix करते जाएंगे अब दूद को हमें हाफ होने तक रिड्यूस करना है जब तक यह आदा ना हो जाए तो यह देखे दूद डिड्यूस हो के मारा एकडम हाफ हो गया है अब मैं इसमें एड करूंगी चीनी तो मैं इसमें करीबं 200-500 ग्राम चीनी एड कर दूंगी इसको भी हम बैचिस में ही एड करेंगे तो चार बार करके मैं इस चीनी को एड गरूंगी और इसे में mix करती जाऊंगी सारी चीनी एक बार में आप एड कर देंगे तो इसका temperature अगदुआ गिर सकता है तो इसले चीनी को हम तिरे-तिरे इसमें एड करते जाएंगे और इसमें mix करते जाएंगे तो मैंने आपर करीबन एक कप चीनी लिए है आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग कम्याजादा भी कर सकते हैं अब लास्ट में बच्ची में सारी चीनी मैं इसमें एट कर दूँगी और इसको मैं मिक्स कर लूँगी इस मिक्स्टर को हम एकदम रिड्यूस करना एकदम गाड़ा होने तक इसे हमें यह पकाना है यह देखें इस सरी किसे से हम चलाते रहेंगे बीच पीच में बिल्कुल भी रगना नहीं चाहिए नहीं चाहिए दूँद मारा कुछ दिर और पकाने के बाद लास्ट में इसमें एड्ट कर रही हूँ घी तो मैंने आपर ले लिया है चार बड़े चमच घी करिबन वन फोर्थ कब घी लिया है मैंने आपर अगर इसे आप वेट में मेशर करें तो करिबन आसी से सौ ग्राम के करीब यह गी है इशी अब हम तो करके इसिमे एड्ट कर देंगे पहले मेना अधर डाल दिया है मैं इसे मिक्स कर लूँगी अच्छे से मिक्स करने के बाद बखी बचावक घी भी मैं इसमे एड्ट कर दूँगी मीफ्स कर लेंगे इसको तो मिफ्टाई हमारी बन नहीं बालिया आपको ध्यान之前 से पकाना है चलाते रह नहीं इसको तो ये देखे मिक्षर हमारे एकदम गाड़ा हो गया है थिक हो गया है अब इसे हम सेट करेंगे तो ये इजिली सेट हो जाएगा तो मैं गैस को बन कर दूँगी अब इसे हम सेट करने के लिए निकालेंगे किसी टिन में या फिर किसी डब्बे में जब एक दम गरम गरम हो तभी इसे हमें सेट करने के लिए किसी बर्तन में निकालना है तो मैंने आप ले लिया इस तरीके से ये टेन मैंने इसे घी से ग्रीस कर लिया है आप चाहें तो कुछ स्टील का डबबा भी ले सकते हैं इसको सेट करने के लिए अब सारा मिक्ष्टर इसमें हम डाल देंगे अब इसको हम कवर कर देंगे अगर आपके पास धक्का नहीं तो आप ढ़का लगा दें यह तो आप चाहें तो फॉल पेपर से भी इसको कवर कर सकते हैं अब किसी कपड़े से इसको अच्छे से ढख देंगे किसी मोटे या फिर गरम कपड़े से इसको अच्छे से आप ढखके रख दें ताकि इसको गरमाईश मिलती रहे और अंदर से यह पकता रहे तब इसका कलर अच्छे से आएगा तो मैं करीबन 3-4 कपड़ से इसको अच्छे से ढखके रख रही हूँ करीबन 7-8 गंटे के लिए इसको मैं इस तरीके से ही छोड़ देंगे चाहिए तो इसे आप ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं तो ये देखिए हमारा मिल्केक सेट हो गया है इसको रखे वे करीबन 8 गंटे हो गए है अब मैं इसे डी मोल्ट कर लेती हूँ पहले मैं इसके साइड्स को इस तरीके से नाइफ से अलग कर लूँगी जिस भी बरतन में इससे आप सेट कर रहे हैं अगर इस आप घी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे तो यह इसली डी मोल्ट हो जाता है पहले इसके एजिस को मलग कर लेंगे इस तरीके से अब मैं इस तरीके से प्लेट में उल्टा करके टैप करके निकाल लूँगी तो यह देखे हमारा मिल्केक बहुत इसली डी मोल्ट हो गया यह देखे एक दिम बड़िया सा मिल्केक बनके हमारा तयार हो गया है बहुत इजीली इसको हमने घर पर ही तयार किया है और खाने में यह बहुत बड़िया बना है अब मैं इसे कट कर लेती हूँ इसमें कोई मिलावट नहीं है एकदम प्यूर है और घर के समान सही इसको हमने बनाया है जैसे भी इसको आप कट कर सकते हैं अब इस बड़े पीस को मैं दो पीसिस में कट कर लेती हूँ इसको बड़ी एस मिलकेक बनके हमारा तयार हुआ है एकदम सौफ्ट है ये खाने में और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है इस तरीके से बाकी बचे भी मिलके को भी मैं कट कर लेती हूँ उसके बादे से हम गार्निश करेंगे पिस्ते से तो इदे के मिलके को मैंने कट कर लिया है हम इसे पिस्ते से गार्निश कर रही हूँ आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताएं और अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेर ज़रूर करें और ऐसी टेस्टी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सबस्क्राइब ज़रूर करें तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी में तब त